हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का बेनिफिट ये होगा कि आप कम समय में अपना syllabus कवर कर सकते हो। सेलेक्टिव चीज़ें ही हमें सिर्फ पढ़ने की ज़रूरत रहेंगी कि जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ हमने उसको पढ़ा और अच्छे नंबर उसके बेसिस पे हम ला सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है सभी Students के लिए। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा और आप MA History के स्टूडेंट हो, आगे भी पढ़ने का सोच रखा है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। यहाँ पे हम यूनिट फिफ्थ के बारे में बात करें तो यहाँ पे हम बात करेंगे मध्यकालीन भारत में नगरीकरण, मतलब मिडाइवल टाइम पीरियड की बात करेंगे। जब मध्यकालीन का दौर चल रहा था भारत के अंदर में, तो नगरीय व्यवस्था, नगरीकरण की व्यवस्था, जो नगर बन रहे थे किस तरह से बने, किस तरह से उनका स्वरूप था, ठीक है, उनका स्वरूप क्या था, उनकी विशेषता क्या था, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा सबसे पहला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 22, जहां पे हम बात करेंगे मुगल कालीन नगरों की स्थानिक विशेषताओं के बारे में। अब देखो, उससे पहले जो यूनिट हमने पढ़ा यूनिट 4 के अंदर में, ठीक है, तो सारे यूनिट एक दूसरे से इंटरलिंक है। सजेशन ये भी रहेगा आपके सभी Students के लिए, तो अगर आप एक वीडियो देख रहे हो दूसरी वीडियो नहीं देख रहे हो तो आपको समझ में नहीं आने वाला है, तो एक एक वीडियो करके सारी वीडियो देखें, सभी यूनिट की वीडियो देखें, जिससे आपको समझ में आए। तो इस वीडियो के अंदर में तो हम यूनिट 5 के बारे में ही बात करने वाले हैं, बट यूनिट 4 की वीडियो जरूर देखें, जिससे आपको सल्तनत काल के अंदर में किस तरह से नगरीय व्यवस्था थी वो समझ में आएगा। सल्तनत काल के बाद आता है मुगल कालीन नगर व्यवस्था। मुगल कालीन नगर व्यवस्था की बात करोगे तो यहाँ पे सिंपल सा एक क्वेश्चन बनकर आता है, एग्जाम में कई बार पूछा भी जाता है, मुगल शहरों की स्थानिक विशेषता क्या थी। जो मुगलों का शहर बना, ठीक है, मुगलों ने जो शहरों की स्थापना करी उसकी स्थानिक व्यवस्था विशेषता क्या थी, ठीक है, उसकी विशेषता किस प्रकार की थी, वो यहाँ पे डिफाइन करने के लिए आता है। ठीक है, इस चैप्टर के अंदर में एक ही क्वेश्चन रहता है। यहाँ पे हम चैप्टर नंबर 13 की 23 की बात करें तो यहाँ पे आता है मध्यकालीन दक्कन में नगरों का स्वरूप। अब देखो, यहाँ पे हमने बात किया ऊपर में कि नगरों की व्यवस्था किस प्रकार का था। अब दक्कन की ओर चलते हैं, दक्कन के अंदर में नगरों का स्वरूप किस प्रकार का था। तो यहाँ पे जो एक क्वेश्चन बनकर आता है, जो 5 साल के क्वेश्चन पेपर के अंदर में कई बार रिपीट हुआ है, रहता है बीजापुर और गोलकुंडा के जो किला था उनका स्वरूप किस प्रकार का था, बीजापुर गोलकुंडा के नगर व्यवस्था किस प्रकार का था, नगर का विकास किस प्रकार से हुआ, किले का विकास किस प्रकार से हुआ, वो रहता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन कई बार टिप्पणी बेस पे आ जाता है कि बीजापुर किले को बताइए या फिर गोलकुंडा के किले को बताइए। तो यहाँ पे दोनों रहता है टॉपिक कई बार कि बीजापुर और गोलकुंडा को बताइए। ठीक है, तो इसको आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, बीजापुर गोलकुंडा। अगर बीजापुर के बारे में बात करें तो आदिल शाह ने इसको राजधानी के तौर पर इसको निर्माण किया था, राजधानी के तौर पर बनाया आदिल शाह के द्वारा। और इसका जो स्वरूप था प्राचीर था, मतलब इसको घिरा हुआ था चारों तरफ से, दीवार से घिरा हुआ था, प्राचीरों से घिरा हुआ था, दीवारों से घिरा हुआ था, ठीक है, किलेबंदी आकार के था एक तरह से। और गोलकुंडा की बात करोगे तो गोलकुंडा भी चार दीवारी से घिरा हुआ था, ठीक है, दीवारें जो थी प्राकृतिक तो पहाड़ों से चट्टानों से बना हुआ था। तो इस तरीके से यहाँ पे आप इन दोनों को डिफाइन कर सकते हो कि इनकी विशेषता क्या थी, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 24। यहाँ पे हम बात करें तो नगरीय संस्कृति और समाज के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं। इसके अंदर में कुछ खास टॉपिक नहीं है। नॉर्मली ये रहता है कि नगरीय समाज के अंदर में किस प्रकार की संस्कृति थी, किस तरह के लोग थे, ठीक है, किस तरह का उनका कल्चर था, वो उसके बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन रहता है, बट कुछ खास क्वेश्चन बन के नहीं आते हैं। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 25, जहाँ पे हम बात करते हैं राजधानी शहर, ठीक है, आगरा के बारे में, फतेहपुर सीकरी के बारे में और शाहजहानाबाद के बारे में। आपको एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में छोड़ता हूँ आपके लिए, शाहजहानाबाद का आज का नया नाम क्या है, आज के समय में शाहजहानाबाद को किस नाम से जाना जाता है। और ऑलमोस्ट बच्चे जानते होंगे, बट देखते हैं कितने बच्चे कमेंट करके बताते हैं, कितने बच्चों को आंसर इसका पता है, नहीं पता तो गूगल कीजिए, आपको पता चलेगा। देखो तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर ये आता है कि जो राजधानी स्थापित की गई मुगलों के द्वारा, तो आगरा को भी राजधानी के तौर पे ट्रीट किया गया, फतेहपुर सीकरी को भी राजधानी बताया बनाया गया और शाहजहानाबाद को लास्ट में राजधानी के तौर पे ट्रीट किया गया। तो किस तरह से इनका विकास हुआ, तो एक एक राजधानी को आपको थोड़ा डिटेल में पढ़ना है कि आगरा का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, फतेहपुर सीकरी का विकास किस प्रकार से हुआ, शाहजहानाबाद का विकास किस प्रकार से वो रहता है, ठीक है। और इनके एक एक शहर का अलग अलग क्वेश्चन बनकर आता है, या फिर कई बार क्वेश्चन क्या होता है मिलाकर आता है कि फतेहपुर और आगरा की विशेषताओं को बताइए, किस प्रकार से राजधानी बनी वो बताइए, तो उनको यहाँ पे आप डिफाइन करके बताओगे, ठीक है। अगले चैप्टर पर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 26, जहाँ पे हम बात करते हैं धार्मिक नगरीय स्थल के बारे में। अजमेर और बनारस, पंढरपुर करके जो आते हैं ये धार्मिक स्थल कौन कौन से। देखो अजमेर की बात करोगे तो अजमेर में दरगाह है, अजमेर शरीफ जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो अजमेर, तो वहाँ पे बना, देखो यहाँ पे मुस्लिमों का हो गया, ये हिंदुओं का हो गया, बनारस एक बहुत बड़ा उसके तौर पे देखा गया आज के समय के हिसाब से देखो तो। तो अजमेर में क्या है, दरगाह है अजमेर शरीफ, जो सूफी संतों का सबसे बड़ा स्थल के तौर पर देखा गया। इसको धार्मिक तो केंद्र के तौर पर भी देखा गया, राजनीतिक केंद्र के तौर पर भी देखा गया। अगर किसी को राजनीतिक सत्ता में स्थापित होना है तो अजमेर से ही उसका रास्ता निकलता था, ये कहा जाता था उस टाइम पर। रीजन ये होता था कि जो भी सूफी संत होते थे उनका बोला हुआ, अगर उन्होंने किसी को कहा कि ये राजा बनेगा तो लोग उसको एक्सेप्ट करते थे कि हाँ ये राजा होगा, ठीक है, ये इस तरह से माना जाता था। तो उसका बहुत बड़ा योगदान रहता है। तो वो किस तरह से रहा, अजमेर शरीफ का क्या रोल रहता है राजनीतिक तौर पर, सांस्कृतिक तौर पर, धार्मिक तौर पर, वो आप बताओगे। किस तरह से वो धार्मिक केंद्र बना, किस तरह से सूफी संतों ने उसको प्रचार प्रसार किया, वो बताओगे। बनारस के अंदर में भी कई सारे नवाब आके बैठते हैं। बनारस नवाबों की नगरी है, लखनऊ नवाबों की नगरी है पूरा, ठीक है। वहाँ पे पूरा बनारस क्या है, धार्मिक केंद्र के तौर पर स्थापित किस तरह से हुआ, किस तरह से वो विकास किया, वो आप यहाँ पे बताओगे, ठीक है। तो यहाँ पे तीन रहते हैं, तीन में से ये दो तो जरूर पढ़ लेना थोड़ा ध्यान से, टिप्पणी बेसिस पे आ जाता है, कई बार एक सिंगल क्वेश्चन भी यहाँ पे बनाकर पूछ लिया जाता है। अगला जो क्वेश्चन रहता है यहाँ पर चैप्टर नंबर 27 से रहता है मुस्लिमपट्टनम का, कि मुस्लिमपट्टनम का अध्ययन करना है, ठीक है, केस स्टडी मुस्लिमपट्टनम का, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि मुस्लिमपट्टनम क्या है, एक है क्या मुस्लिमपट्टनम। तो मुस्लिमपट्टनम एक बंदरगाह है, ठीक है, बंदरगाह के तौर पर स्थापित हुआ, ठीक है। इसके अंदर में हम बात करते हैं कि किस तरह से बंदरगाह बना, ठीक है, प्राकृतिक बंदरगाह क्या, मतलब ये नहीं था कि बनाया गया, पहले से ही बंदरगाह के तौर पर था ये। इसको बंदरे मुबारक नाम से भी जाना जाता था, बंदर अमुबारक नाम से इसको जाना गया।
सोलहवीं सदी में इसका स्थापना की गई, सोलहवीं सदी में इसका उत्थान किया गया और व्यापार अरब और ईरान से किया जाता था। इसके अंदर में व्यापार अरब, ईरान, भारत से इनका व्यापार चलता था मछलीपट्टनम में, ठीक है। मछलीपट्टनम मेन जो बेसिक सोर्स था इसका व्यापार का माना जाता था, ठीक है। धीरे धीरे नगरी स्थापित की गई यहाँ पर, तो किस तरह से हुआ उसके बारे में इसके अंदर में क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो इसको आप पढ़ सकते हो। तो दोस्तों इस यूनिट के अंदर में इतना ही था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और जो भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो के ऊपर में उसके बाद ही मैं अगला यूनिट जो यूनिट सिक्स है उसकी वीडियो में बनाऊंगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. But video end करने से पहले एक सजेशन है आप सभी Students के लिए। अगर आप MA History के स्टूडेंट हो और आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो तो एम एच आई जीरो वन से लेकर एम एच आई जीरो टेन तक का पार्ट वन और पार्ट टू के जितने भी MA History की जो बुक्स हैं आपकी, ठीक है, सब्जेक्ट्स हैं, सभी की वीडियोस The E Nub पर अवेलेबल हैं, ठीक है। आपको लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस जरूर देखना चाहिए अगर आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो जरूर देखना चाहिए, ठीक है, सिलेबस की वीडियोस जरूर देखना चाहिए जिससे आप अच्छे नंबर ला सकते हो। और यूजफुल वीडियोस हैं आप सभी Students के लिए, तो उस वीडियो को जरूर देखें जिससे आप अच्छे नंबर ला सकते हो, गेन कर सकते हो। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.